आज मैं आपको एक practical demonstration दिखाने वाला हूँ कि क्यों हमें हमारे घर में हमारे offices में stainless steel की cabinets या stainless steel modular kitchen बनाना चाहिए बादरों बनाना चाहिए इसमें सबसे important है safety factor आज हम बात करते हैं different material के बारे में देखें यह एक WPC का board है इसको बहुत जाला आजकर trend में देखा जा रहा है कि WPC लोग इस्तिमाल करते है ताकि उसमें termite ना लगे यह MDF और HDF material जिस तरह का होता है उस तरह का हमारे एक shutter है और यहां पर यह लैमिनेक का shutter है जिसमें 18M imply है और particle board में यह बनता है यह बोड में बनता है ठीक है तो यहां देखते हैं और साथ में यहां पर है हमारा एक stainless steel modular kitchen का shutter ठीक इस तरह से हमारा shutter होता है cabinet होती है तो क्या benefit है क्यों हमें अपने घर में हमारे offices में हमारे storage में stainless steel modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes या storage cabinet बनानी चाहिए इसका इमें एक practical demonstration देखते है फ्रेंट जैसा कि देखागा कई बार short circuit होता है या किसी भी कारणवर्ष आपके घर में आपके kitchen में या office में आग लग जाती है तो क्या impact होता है आपके documents पर या आपकी life के safety पर तो यहां पर आम लोग क्या करते हैं यहां थोड़ा थोड़ा पेट्रोल इन सभी चीजों पर डालते हैं देखें यह मैंने इस पर पेट्रोल डला है और stainless steel shutter पर भी मैंने यहां पर थोड़ा सा पेट्रोल डाल लिया है अब एक बार देखते हैं कि इसका क्या impact होता है तो हम लोग मानते ही कि MDF या WPC या HDF या Laminate ply बहुत सेफ होती है तर्माइट फ्री होती है तो देखते हैं कि इसका impact होता है यहां पर मैंने सब को जला दिया है यह आप देख पा रहे हैं कि यह आग इसमें लग चुकी है और अभी देखते हैं क्या impact होता है तो देखिए फ्रेंड्स यह है आपका WPC जिसको हम बहुत ज़्यादा बढ़िया मेटरल मानते हैं पहली बात तो यह फायर प्रूफ बिल्कुल भी नहीं है और आग लगने के बाद यह बहुत बुरहाल इसका हो जाता है हो सकता है थोड़ा बहुत waterproof हो टर्माइट यह भी सारा आप देख रहे हैं बिल्कुल जल चुका है और यह है 18 mm प्लाई लेमिने च्टर यह भी सारा यहां पर जल चुका है अब मैं आपको दिखाता हूं स्टेलनेश स्टील चाटर क्या उसका हर है में चक कर लेता हूं संड़ गरम तो नहीं है यह और उनकी स्टील organization के लिए आपकी सेफटी चैटर को यहीं बिगड़ा आपके सामने है हमने यहाँ पर इस पर मारा है चौक पाउडर और चौक पाउडर के साथ में हलका साथ पानी या आप कॉलिन भी स्प्रे कर सकते हैं और इसको नीट एंड क्लीन करेंगे आपके नॉर्मल कपड़े से आप देखेंगे कि आपका स्टेलनेश श्टर बिल्कुल सूपर डूपर वैसा ही रहेगा जैसा वो पहले था और यह है आपका स्टेलनेस श्टर इशी की काबिनेटth बनती है, जो हैंड्रेड परसंट आपको सेथ्टी देता है आपके घर के लिए, आपकी वाड़ोब के लिए, आपकी बात्वों वैलिटीज के लिए, आपके मॉडुलर किचन के लिए, तुकि किचन है कैसी जगह है, जहां पर आग का इस्तिमाल होता है, और आग लगने के संभावना ही, बहुत अधिक होती है, और ओफिस टैपनेट्स भी हम स्टेलनेस स्टील की बनाते हैं, जो 100% फायर पूफ है, जहांपर आपके इंपोर्टन डॉक्यमेंट्स या ऐसे आपके कागजा, जिसकी बहुत वैल्यू होने वाली है, आपके इंपोर्टन फायल, आपके क्लाइन्स के डॉक्यमेंट्स, सब कुछ बहुत अधिक, से रहते हैं, इसलिए मैं आपको रिक्यमेंट करता हूँ, स्टेलनेस स्टील शटर और स्टेलनेस स्टील काबनेट, तकि आप एक बेजरीन प्रोड़क्स के साथ, अपनी लाइफ को सेफ एंड सिक्योर बने हैं, हाई फ्रेंज, आई यू लुकिंग फॉर हाई प्रोफाल बि इंडिया, यू में चांत नएफू इंडिया, यू में चांत मैं तीम.